हेलो एवरीवन, आज हम लोग देखेंगे Bihar Daroga mains general studies mock test का सेट नंबर फोर। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले जाके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले। तो आते हैं पहले क्वेश्चन पे। बराक एट एक मिसाइल प्रणाली है जिसे डीआरडीओ और किस देश के एरोस्पेस उद्योग द्वारा संयुक्त रूप से विकसित किया गया है? सही आंसर यहाँ पे क्या होगा? ऑप्शन है आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा इजराइल। बराक एट एक मिसाइल सिस्टम है जिसे डीआरडीओ और किस देश के एरोस्पेस उद्योग द्वारा संयुक्त रूप से डेवलप किया गया है? तो इजराइल के द्वारा। ऑप्शन है आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। अब यहाँ से कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट देख लेते हैं। जो बराक एट मिसाइल सिस्टम है इसमें दो मिसाइल इंक्लूड है। एक है आपका long range surface to air missile, short में इसे बोलते हैं L R S A M. L R S A M का मतलब क्या हुआ? Long range surface to air missile. और दूसरा है आपका M R S A M. M R S A M का मतलब क्या हुआ? Medium range surface to air missile. Develop किसने किया है? तो इसे ज्वाइंटली डेवलप किया गया है डीआरडीओ और इजराइल एरोस्पेस इंडस्ट्री के द्वारा। इसके अलावा जो एल आर एस ए एम है ये क्या है? शिप लॉन्च वर्जन है। जो एल आर एस ए एम है long range surface to air missile या शिप लॉन्च वर्जन है। और जो project M R S A M है medium range surface to air missile, ये क्या है? लैंड लॉन्च वर्जन है। ठीक है, तो इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आपको याद रखना है, स्टार्टिंग में पूछ सकता है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। भारत की पहली स्वदेशी रूप से डिजाइन और विकसित लंबी दूरी की सबसोनिक क्रूज मिसाइल को किस नाम से जाना जाता है? तो ऑप्शन सी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा, निर्भय। भारत की पहली स्वदेशी रूप से डिजाइन और विकसित लंबी दूरी की सबसोनिक क्रूज मिसाइल को किस नाम से जाना जाता है? तो ऑप्शन सी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा, निर्भय। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा द्वितीयक वायु प्रदूषक सेकेंडरी एयर पॉल्यूटेंट है? तो सही आंसर यहाँ पे क्या होगा? ऑप्शन सी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा, ओजोन। बाकी सी ओ टू आपका हुआ, S O two, N O two, ये सब क्या है? प्राइमरी पॉल्यूटेंट है। आप यहाँ पिक्चर में देख सकते हैं C O carbon monoxide, C O two, particulate matter, यहाँ से पूछता है, ठीक है, पी एम इसे शॉर्ट में कहते हैं, क्या है? प्राइमरी पॉल्यूटेंट है। S O two, N O, N O two, तो ये सब क्या है? प्राइमरी एयर पॉल्यूटेंट है। और सेकेंडरी कौन सा होता है? एस ओ थ्री हो गया, एच एन ओ थ्री हो गया, S two S O four sulphuric acid हो गया, ओजोन हो गया, ये सब क्या है? सेकेंडरी एयर पॉल्यूटेंट है। तो यहाँ पे ऑप्शन सी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं।
निम्नलिखित में से कौन सा शब्द न केवल किसी जीव ऑर्गेनिज्म द्वारा व्याप्त भौतिक स्थान का वर्णन करता है, बल्कि जीव के समुदाय में उसकी कार्यात्मक भूमिका का भी वर्णन करता है। Which one of the following terms describe not only the physical space occupied by an organism but also its functional role in the community of organism? इसे क्या बोलते हैं? इकोलॉजिकल नीश बोलते हैं। ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द न केवल किसी ऑर्गेनिज्म जीव द्वारा व्याप्त भौतिक स्थान का वर्णन करता है, बल्कि जीव के समुदाय में उसकी कार्यात्मक भूमिका का भी वर्णन करता है? क्या कहते हैं उस, उस वर्ड को? क्या बोलते हैं? इकोलॉजिकल नीश। ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। फ्रेश वाटर मीठे पानी के समुदाय में लेंटिक हैबिटेट का उदाहरण है। तो लेंटिक हैबिटेट क्या होता है? It refers to the static water habitats like ponds हुआ, लेक्स हुआ, ये सब क्या है? लेंटिक हैबिटेट है। तो ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा, तालाब और दलदल। फ्रेश वाटर के समुदाय में लेंटिक हैबिटेट का उदाहरण है तो तालाब और दलदल, ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। निम्नलिखित में से किसने प्रसिद्ध कुतुब मीनार के निर्माण में योगदान नहीं दिया? तो कुतुबुद्दीन ऐबक इन्होंने स्टार्ट किया था, इल्तुतमिश ने इसे समाप्त किया था और फिरोज शाह तुगलक ने भी इसमें बाद में काम किया था। तो ऑप्शन सी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। गियासुद्दीन तुगलक का कोई योगदान नहीं है, ऑप्शन सी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। निम्नलिखित ग्रंथों का उनके लेखक से मिलान करें। हकीके हिंदी, इसे किसने लिखा है? तो इसे लिखा है हकीके हिंदी को अब्दुल वाहिद बिलग्रामी। तो एक आपका क्या हो जाएगा? थ्री। एक आपका हो जाएगा थ्री। बी क्या है? तहदीब अल अखलाक, इसे लिखा है इब, इब्न मिस्कावेह ने। तो बी का आपका हो जाएगा पहला, बी का आपका हो जाएगा, बी का आपका हो जाएगा पहला। कुंजल तिजार, इसे किसने लिखा है? तो इसे लिखा है बैलाक अल कबायाकी। तो सी का आपका हो जाएगा फोर, सी का हो, सी का फोर हो जाएगा। कुंजल तिजार किसने लिखा है? बैलाक अल कबायाकी। और जवामिल हिकायत किसने लिखा है? सदरुद्दीन मुहम्मद औफी ने। तो डी का आपका क्या हो जाएगा? डी का आपका हो जाएगा दूसरा, डी का आपका हो जाएगा दूसरा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। कारक मूल्य फैक्टर कॉस्ट पर राष्ट्रीय आय शुद्ध नेशनल नेट प्रोडक्ट राष्ट्रीय आय के समान है। क्वेश्चन बोल क्या रहा है आपका जो पहला स्टेटमेंट है, जो नेशनल इनकम होता है क्या होता है? एनएनपी नेट नेशनल प्रोडक्ट, हिंदी में बोलते हैं राष्ट्रीय आय उत्पाद। ठीक है, यहाँ पे थोड़ा सा गलत हो गया है।
राष्ट्रीय, हाँ इसको ऐसे ही बोल सकते हैं, शुद्ध राष्ट्रीय, इसको ऐसे लिख लो आप, नेट जो होता है ना, शुद्ध राष्ट्रीय उत्पाद, शुद्ध राष्ट्रीय उत्पाद, नेट नेशनल प्रोडक्ट। तो जो नेट नेशनल प्रोडक्ट को हम लोग फैक्टर कॉस्ट पे लेते हैं वो किसके बराबर होता है? नेशनल इनकम के बराबर होता है। तो पहला स्टेटमेंट आपका सही है। जो नेशनल इनकम होता है वह किसके बराबर होता है? तो जब नेट नेशनल प्रोडक्ट को फैक्टर कॉस्ट पे लेते हैं तो नेशनल इनकम के बराबर होता है। तो पहला आपका सही है। दूसरा क्या है? भारत की राष्ट्रीय आय का अनुमान मुख्य रूप से उत्पादन और आय विधियों, प्रोडक्शन एंड इनकम मेथड्स के माध्यम से लगाया जाता है। तो सेकंड भी आपका सही है। तो पूछ क्या रहा है कौन सा सही है? तो ऑप्शन सी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा, बोथ वन एंड टू। इसके अलावा कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट देख लेते हैं। फॉर्मूला क्या होता है, जब एन एन पी हम लोग निकालते हैं, N N P at factor cost, तो क्या करते हैं, N N P, N N P at market price, N N P at market price, और इसमें घटा देते हैं इनडायरेक्ट टैक्स को, इनडायरेक्ट टैक्स को घटाते हैं और सब्सिडी को क्या करते हैं, ऐड करते हैं, सब्सिडीज को, सब्सिडीज को क्या करते हैं, ऐड करते हैं। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, फिलिप कर्व किसके बीच संबंध प्रदान करते हैं? तो फिलिप कर्व किनके बीच रिलेशन दिखाता है? अनएम्प्लॉयमेंट एंड इन्फ्लेशन के बीच, बेरोजगारी और महंगाई के बीच। तो सही आंसर यहाँ पे क्या होगा? ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। फिलिप कर्व किनके बीच रिलेशन दिखाता है? तो अनएम्प्लॉयमेंट और इन्फ्लेशन के बीच, बेरोजगारी और महंगाई के बीच। ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। और जो पहला है tax rate and tax revenue, ये कौन सा कर्व दिखाता है? लाफर कर्व। यहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन पूछता है, लाफर कर्व। इसके अलावा कौन सा कर्व ये दिखाता है degree of income inequality in a given economy या पॉपुलेशन? तो ये आपका दिखाता है कौन सा? ये आपका दिखाता है लॉरेंज कर्व। ये आपका दिखाता है लॉरेंज कर्व, लॉरेंज कर्व। और per capita income and income inequality ये आपका दिखाता है कुजनेट कर्व, कुजनेट कर्व। तो सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट है। और गिनी कोफिशिएंट का रिलेशन किसके साथ है? लॉरेंज कर्व के साथ है, ठीक है। गिनी कोफिशिएंट जीसी से मैं इसे डिनोट कर रहा हूँ, गिनी कोफिशिएंट। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, भारत में, भारत में प्रच्छन्न बेरोजगारी पाई जाती है, तो ये एग्रीकल्चर सेक्टर में पाया जाता है। ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा, कृषि क्षेत्र में। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, मैच करना है, एक तरफ बायोस्फीयर रिजर्व दिया हुआ है, दूसरी तरफ स्टेट। तो मानस, मानस कौन से स्टेट में है? तो मानस है आपका असम में, तो एक आपका हो जाएगा सेकेंड। नोकरेक, नोकरेक आपका आएगा मेघालय में, ठीक है, तो बी का आपका हो जाएगा पहला, बी का आपका हो जाएगा पहला। मन्नार की खाड़ी तमिलनाडु, सी का आपका हो जाएगा चौथा, नंदा देवी उत्तराखंड में है, और डी का तीसरा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, संविधान सभा ने राष्ट्रीय ध्वज को कब अपनाया था? सही आंसर यहाँ पे क्या होगा?
ऑप्शन डी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को। संविधान सभा ने राष्ट्रीय ध्वज को कब अपनाया? तो ऑप्शन डी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को। इसके अलावा दो इंपॉर्टेंट पॉइंट है। संविधान सभा ने 29 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को डॉक्टर बी आर अंबेडकर की अध्यक्षता में ड्राफ्टिंग कमेटी का गठन किया था। तो ये डेट आपसे पूछता है और ड्राफ्टिंग कमेटी में कितने मेंबर थे इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। और 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को भारत का संविधान अपनाया गया था और लागू हुआ था 26 नवंबर 1950 से। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। संसद के सूचना का अधिकार, राइट टू इंफॉर्मेशन अधिनियम को भारत के राष्ट्रपति की सहमति कब प्राप्त हुई थी? सही सही आंसर यहाँ पे क्या होगा? ऑप्शन सी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा 15 जून 2005 को। सूचना का सूचना का अधिकार अधिनियम को भारत के राष्ट्रपति की सहमति प्राप्त हुई 15 जून 2005 को। ऑप्शन सी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। किस संशोधन द्वारा लोकसभा की सदस्य संख्या 525 से बढ़ाकर 545 कर दी गई? तो सही आंसर यहाँ पे क्या होगा? ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा इकतीसवें संविधान संशोधन के द्वारा। ये कब हुआ था? उन्नीस सौ तिहत्तर में, उन्नीस सौ तिहत्तर में। तो डेट भी याद रखना है। तो अभी करंट में लोकसभा का स्ट्रेंथ कितना है? 545 है। मैक्सिमम कितना हो सकता है? 550। अभी करंट में कितना है? तो 545। लेकिन दो जो एंग्लो इंडियन थे इनको अब हटा दिया गया है। दो एंग्लो इंडियन थे तो अभी कितने हैं? 543, 543। अच्छा, आपको बताना है किस संविधान संशोधन से जो एंग्लो इंडियन का था का आपको लेना है इसे हटाया गया था। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। लोकसभा का सत्र कम से कम बुलाया जाता है, तो इसमें क्या होता है कि मैक्सिमम गैप कितना होना चाहिए? मैक्सिमम गैप होना चाहिए छः महीने, ठीक है, सिक्स मंथ, इससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए। तो साल में दो बार होगा कम से कम। ऑप्शन डी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। वैसे तीन सेशन होता है, तो ऑप्शन डी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा, कम से कम दो बार। ऑप्शन डी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। लोकसभा द्वारा पारित धन विधेयक मनी बिल को राज्यसभा द्वारा भी पारित माना जाता है जब राज्यसभा द्वारा कोई कार्रवाई नहीं की जाती है चौदह दिन तक, ठीक है। चौदह दिन के अंदर आपको रिटर्न करना ही है, अगर आपने नहीं किया तो खुद ही पास मान, मान लिया जाएगा, ठीक है, लोकसभा के द्वारा। तो ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा चौदह दिन मनी बिल के केस में। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। भारतीय संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक किसके संबंध में आयोजित की जाती है? तो मनी बिल के केस में तो कोई पावर ही नहीं है, चौदह दिन के अंदर आपको रिटर्न नहीं करना है। यहाँ पे सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी ऑर्डिनरी बिल, साधारण बिल। अच्छा, जो संयुक्त बैठक होती है इसकी अध्यक्षता कौन करते हैं? अध्यक्षता कौन करते हैं, इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है, ठीक है। जो संयुक्त बैठक होती है इसकी अध्यक्षता कौन करते हैं। अगले क्वेश्चन पे आते हैं।
निम्नलिखित में से किसने सरे पुल की लड़ाई में बाबर को हराया? तो ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा, शैबानी खान ने। निम्नलिखित में से किसने सरे पुल की लड़ाई में बाबर को हराया था? तो ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा, शैबानी खान। अब यहाँ से कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट देख लेते हैं बाबर के बारे में। तो सबसे पहले पानीपत की पहली लड़ाई कब हुई थी? 21 अप्रैल 1526 को। किसके बीच हुई थी? बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच। कौन जीता था? बाबर जीत गया था। इसके अलावा इसमें पहली बार आर्टिलरी यूज हुआ था, ठीक है। जो पानीपत की लड़ाई हुई थी तो पहली बार आर्टिलरी यूज, आर्टिलरी यूज हुआ था। ये मैं लिख दे रहा हूँ, पहली बार एग्जाम पूछता है, आर्टिलरी यूज हुआ था। और दो नाम आपको यहाँ पे याद रखना है, एक है आपका उस्ताद अली कुल, उस्ताद, उस्ताद अली कुल, ये कौन थे? तो ये थे बटालियन ऑफ आर्टिलरी को इन्होंने हेड किया था, बटालियन ऑफ, बटालियन ऑफ आर्टिलरी को हेड किया था, हेड किया था इन्होंने। और एक नाम है आपका मुस्तफ़ा, पूछता है यहाँ से मुस्तफ़ा, इन्होंने किसे हेड किया था? Battalion of gunners, battalion of gunners. तो ये दोनों नाम आपको याद रखना है। अब आते हैं कुछ इंपॉर्टेंट लड़ाई देख लेते हैं। एक आपका हुआ था बैटल ऑफ खानवा, खानवा का युद्ध, खानवा का युद्ध यह कब हुआ था? 1527 में हुआ था। किसके बीच? बाबर और राणा सांगा के बीच, बाबर और राणा सांगा के बीच। दूसरा आपका हुआ था चंदेरी का युद्ध, चंदेरी का युद्ध ये कब हुआ था? 1528 में। खाना खाया चंदा दिया, ठीक है, ऐसे याद करते हैं। चंदेरी का युद्ध किसके बीच हुआ था? तो बाबर, बाबर और मेदिनी राय के बीच, बाबर और मेदिनी, मेदिनी राय के बीच। इसके, इसके बाद आपका हुआ था 1529 में, याद मतलब सिंपल है याद रखना, घाघरा का युद्ध, घाघरा का युद्ध ये आपका कब हुआ था? 1529 में। किसके बीच? बाबर और अफगान के बीच, बाबर, बाबर और अफगानों के बीच, अफगान के बीच, ठीक है। और गाजी की उपाधि धारण की थी कौन से युद्ध में? तो ये खानवा के युद्ध में, खानवा के युद्ध में गाजी की उपाधि धारण की थी। किसने? बाबर ने गाजी की उपाधि, उपाधि धारण की थी कौन से युद्ध में? खानवा के युद्ध में। अच्छा, एक और यहाँ से क्वेश्चन आपको याद रखना है, तुजुके बाबरी जो है, तुजुके बाबरी किस लैंग्वेज में लिखा गया है? तो टर्किश में, ठीक है, तुर्किश, तुर्किश में। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। निम्नलिखित में से किसने कहा था कि सुशासन स्वशासन का विकल्प नहीं है? Good government is no substitute for self government. तो स्वामी दयानंद जी ने कहा था। ऑप्शन सी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। निम्नलिखित घटनाओं पर विचार करें। क्रिप्स मिशन ये आपका 1928, अगस्त ऑफर 1900, अगस्त ऑफर 1940, नेहरू रिपोर्ट ये आपका था 1900, Cripps mission sorry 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 एक मिनट एक मिनट एक मिनट। नेहरू रिपोर्ट था आपका 1928, क्रिप्स मिशन था आपका 1942, अगस्त ऑफर 1940, अगस्त ऑफर 1940 और वेवेल योजना, वेवेल प्लान 1945। तो सबसे पहले आपका नेहरू रिपोर्ट, तो ऑप्शन सी तो ऐसे ही हट गया, ऑप्शन डी ऐसे ही हट गया, और थ्री के बाद क्या होगा, 1928 के बाद आपका आएगा अगस्त ऑफर 1940, तो तीन के बाद आपका हो जाएगा दो। तो सही आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा थ्री टू वन फोर। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। मैच करना है लिस्ट वन को लिस्ट टू से। एक तरफ ग्रासलैंड दिया हुआ है या हिल स्टेशन और दूसरी तरफ कौन से स्टेट में है। तो बनी घास का मैदान आपका है कहाँ पे, ये आपका है गुजरात में, तो ये का आपका हो जाएगा थ्री, ठीक है। खज्जी या फिर बुग्याल घास का मैदान, बुग्याल घास का मैदान कहाँ पे है, उत्तराखंड में, तो बी का आपका हो जाएगा, बी का आपका हो जाएगा पहला, बी का आपका हो जाएगा पहला। फिर पहलगांव, तो देखो सबसे आसान क्या होता है ना कि पहलगांव सबको पता होगा जम्मू और कश्मीर में है, तो डी का आपका क्या हो जाएगा, डी का आपका हो जाएगा सेकेंड, और सी आपका है खज्जी झाड़, ये आपका है हिमाचल प्रदेश में, तो सी का आपका हो जाएगा फोर, थ्री वन फोर टू। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा सही सुमेलित है? तो यहाँ पे क्या होगा, पहला क्या है, इदुक्की थर्मल पावर प्रोजेक्ट, तो ये गलत है। अच्छा ये गलत क्यों है, तो ये बेसिकली क्या है, हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट है, ठीक है, हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट है पेरियार नदी पे, तो ये आपका गलत है। सबरीगिरी जल विद्युत परियोजना ये सही है, केरल में है आपका। घाट प्रभा सिंचाई परियोजना ये बिल्कुल सही मैच है। रामगंगा बहुउद्देशीय परियोजना है, तो ये भी सही है। तो पूछ क्या रहे कौन सा सही सुमेलित है, तो पहला केवल आपका गलत है, बाकी सेकंड थर्ड एंड फोर्थ सही है, तो ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा टू थ्री एंड फोर। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। डंकन पास का सही स्थान किसके बीच है? सिंपली आपसे पूछ रहा है ना जो डंकन पास है किसके बीच है, तो ये आपका साउथ और लिटिल अंडमान के बीच। ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। कहाँ पे है? साउथ एंड लिटिल अंडमान के बीच।
अगले क्वेश्चन पे आते हैं, निम्नलिखित में से किस प्रकार के जल निकासी पैटर्न में नदी की सहायक नदी ऊपर की ओर बहने का इरादा रखती है? तो यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा बारबेट पैटर्न, कांटेदार पैटर्न। ऑप्शन सी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। और इसका एग्जाम्पल है अरुण रिवर, जो कि ट्रिब्यूटरी है किसकी, कोसी की। निम्नलिखित में से किस प्रकार के जल निकासी पैटर्न में नदी की सहायक नदी ऊपर की ओर बहने का इरादा रखती है, इंटेंट रखती है? तो बारबेट पैटर्न, ऑप्शन सी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, भारत का पहला और एशिया का सबसे लंबा साइकिल राजमार्ग भारत के निम्नलिखित में से किस राज्य में खोला गया है? थोड़ा पुराना न्यूज है लेकिन स्टार्टिंग में पूछ सकता है। ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा, उत्तर प्रदेश। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन क्या आपसे पूछ रहा है, एक ट्रिगोनोमेट्रिकल एक्सप्रेशन एक्सप्लेनेशन दिया हुआ है आपका। ट्रिगोनोमेट्रिकल एक्सप्रेशन क्या है, six sine x cos x plus four cos two x. आपको बताना है कि इसका मैक्सिमम वैल्यू क्या होगा और मिनिमम वैल्यू क्या होगा। तो सबसे पहले कॉन्सेप्ट जान लेते हैं। अगर कोई भी ट्रिगोनोमेट्रिकल एक्सप्रेस एक्सप्रेशन ऐसे दिया हो, a cos x plus b sine x, a cos x plus b sine x, या ऐसे भी लिख सकते हैं a sine x plus b cos x, तो इसका जो मैक्सिमम वैल्यू होता है होता है plus under root a square plus b square, और जो मिनिमम वैल्यू होता है वो minus under root a square plus b square. तो हम लोग इसे इस फॉर्म में चेंज करेंगे a cos theta plus b sine theta के फॉर्म में। अब कैसे चेंज होगा, देखो six sine x into cos x है plus four cos two x है, तो ये तो सही है कॉस थीटा के फॉर्म में है। हमें इसे साइन थीटा के फॉर्म में चेंज करना है, कैसे करेंगे? तो देखो इसे ऐसे लिख सकते हैं three into three into two sine x into cos x plus four cos two x. अब देखो साइन टू एक्स क्या होता है, आपने पढ़ा होगा साइन टू एक्स क्या होता है, two sine x into cos x होता है, इसी फॉर्म में है, तो इसे ऐसे लिख सकते हैं three sine two x plus four cos two x. किस फॉर्म में आ गया आपका, a sine x plus b cos x के फॉर्म में आ गया। तो इसका मैक्सिमम वैल्यू कितना हो जाएगा, plus under root a square plus b square. A क्या है, coefficient of sine two x, और बी क्या है, coefficient of cos two x. तो इसका सबसे पहले हम सीधे क्या निकालेंगे इसका, तो मैक्सिमम वैल्यू निकालते हैं प्लस प्लस देके under root a square plus b square, three square, three square plus four square कितना आएगा, प्लस फाइव हो जाएगा। मिनिमम वैल्यू कुछ नहीं, माइनस लगा देना है, तो मिनिमम वैल्यू आपका कितना हो जाएगा, इसमें माइनस लगा तो केवल मिनिमम वैल्यू हो जाएगा माइनस फाइव, माइनस फाइव। तो मैक्सिमम पाँच हो गया और मिनिमम माइनस फाइव हुआ, तो ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा five and minus five. Simple सा कॉन्सेप्ट था। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, y इक्वल टू एक इक्वेशन दिया हुआ है y इक्वल टू ई का पावर थ्री एक्स। आपसे पूछ रहा है कि d y by d x की वैल्यू क्या होगी। तो देखो Y equal to e x, तो d y by d x हम लोग क्या लिखते हैं, सेम ही एक्सप्रेशन, सेम ही एक्सप्रेशन आता है, ठीक है, एक्सप्रेशन जो होता है सेम ही आता है। D by d x e का पावर एक्स कितना होता है, ई का पावर एक्स के बराबर होता है। अब आते हैं क्वेश्चन पे, d y by d x कितना हो जाएगा यहाँ पे, तो इसे ऐसे लिख सकते हैं d by d three x into e to the power three x, d three x sorry d three x divided upon d by d x, तो कोई कैंसिल होगा, फिर इससे इक्वल ही आ जाएगा ना, सेम ही आएगा। तो पहले थ्री एक्स के रिस्पेक्ट में लोग डिफ्रेंशिएट करेंगे तो क्या होगा, सेम एक्सप्रेशन सेम आपका वही आ जाता है, ठीक है। तो क्या आ जाएगा आपका ई का पावर थ्री एक्स हो जाएगा, multiply by d by d x into three three x को हम लोग डिफ्रेंशिएट कर रहे हैं एक्स के रिस्पेक्ट में, तो कांस्टेंट आपका बाहर आ जाता है ना थ्री, और डी बाई डी एक्स को एक्स में एक्स का डिफ्रेंशिएशन एक डी बाई डी एक्स से करेंगे तो क्या आएगा, वन आएगा। तो क्या यहाँ पे three into e to the power three x, और e to the power three x किसके बराबर है, वाई के बराबर है ना, तो इसे लिख सकते हैं थ्री वाई लिख सकते हैं। तो सही आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा थ्री वाई, ठीक है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। एक्चुअली मैं एक छोटे से मोबाइल में रिकॉर्ड करता हूँ तो दिक्कत आती है, ठीक है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, integration of sine x d x किसके, किसके बराबर होता है, तो minus cos x plus c, option A आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, एक सेट है given A equal to one two three और दूसरा सेट है बी क्या है थ्री फोर फाइव। आपसे पूछ रहा है A intersection B multiply by A क्या होगा। तो देखो सबसे पहले हम लोग ए इंटरसेक्शन बी निकालेंगे, तो यहाँ पे ए इंटरसेक्शन बी क्या है, दोनों में कॉमन क्या है, थ्री है ना, तो एक ही एलिमेंट है इसमें केवल थ्री, मल्टीप्लाई किससे करना है, ए से मल्टीप्लाई करना है, ए क्या है वन टू थ्री। अब मल्टीप्लाई करो कितना आंसर आएगा आपका, three one three one three two और थ्री टू और थ्री थ्री। सही आंसर क्या होगा, ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। और आखिरी क्वेश्चन पे आते हैं, A equal to one two three, B equal to x y given है, ठीक है, दो सेट गिवन है। आपसे पूछ रहा है number of functions that can be defined from A into B. तो इससे पहले कुछ कॉन्सेप्ट जान लेते हैं। कॉन्सेप्ट क्या है आपका कि कोई भी दो सेट है ए और बी, ठीक है, कोई भी दो सेट है ए और बी, फिनाइट सेट है, इसके पास एम एलिमेंट है, ठीक है, इसके पास एम एलिमेंट है आपका, और बी के पास एन एलिमेंट है। तो नंबर ऑफ फंक्शन होता है from A to B N to the power M, ठीक है। तो यहाँ पे बी के पास कितना एलिमेंट है, दो है, ए के पास तीन है, यहाँ पे दो एलिमेंट है, यहाँ पे तीन है। पूछ क्या है number of functions that can be defined from A into B, तो टू का पावर थ्री कितना आ जाएगा, एट। ऑप्शन डी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा, ठीक है। तो ये तो था हमारा आज का लेक्चर। अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल Pratik IQ को ज्वाइन कर सकते हैं, और अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक, लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले। मिलते हैं नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।